मेरे सबी किसान भाईयों को नमस्कार मेरा नाम है नितेश जैन और आप सब का स्वागत करता हूँ मैं अनाच के इस ओफिशल यूट्यूब चैनल पे दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे अडामा कंपनी की प्रैटिगन दवाई के बारे में जिहां में बताएंगे कि कितने ml दवाई आपको कितने एकड़ खेत में करनी हैं किस विदी के अनुसार करनी हैं कौन से मौसम में करनी हैं अगर करना है तो खेत में पानी होना चाहिए अन्य कोई दवाई मिला सकते हैं या नहीं मिला सकते हैं ये तमाम जानकारियां देंगे दोस् तो दोस्तों बने रही है हमारे साथ में अगर अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी ना भूले जाए दोस्तों शुरुभात करते हैं वीडियो की, कि प्रेटिगन दवाई का उपयोग आप मातर प्रत्यारोपित चामल की फसल में कर सकते हैं, अब प्रत्यारोपित क्या होता है? देखिए दोस्तों चामल दो प्रकार से हम रोपते हैं एक तो कि जब हम पानी भरते हैं और जो नरसरी उगवाई होती है हमने चामल की उसको बीच को चोब देते हैं बनलब बीच को पानी के अंदर डाल देते हैं जैसा कि ये नीचे हो रहा है और एक हम सूखे खेत में बीच को फेकते हैं या ट्रेक्टर से सिडिल के द्वारा ओडते हैं और फिर उसमें पानी भरते हैं तो वो जो सेकंड वाला प्रोसीजर है ट्रेक्टर के द्वारा वाला या हाथ से फेकने वाला उसमें इसको इस्तमाल नहीं करना है जो first वाला procedure है जो परमपरिक तोड़ से धान की खेती करते आ रहे है ये क्योंकि ये नया वाला तरीका तो अभी 4-5 साल में इजात हुआ है बाकी 10-20-50 सालों से जो फॉर्मूला चल रहा है वो ये ही वाला है कि पहले आप नरसरी उगाते हो धान की फिर आपके खेत में में खेत में पानी भरते हो और फिर उस पानी भरे हुए खेत में आप नरसरी को चोबते हो मतलब उगी उई फसल को चोबते हो उगी उई फसल को वापस से री प्लांटेशन करते हो वापस से उगाते हो तो उस फसल में आपको प्रेटिगन दवाई का इस्तमाल करना है कैसे करना है उससे पहले जान लेते हैं टेक्निकल नाम जहां दोस्तों प्रेटिगन दवाई का प्रत्यारोपित की हुए धान में काम आने वाले दो ही खर्पतवार नाशक दवाईयां होती है टेक्निकल वाइस अगर मैं बात करूं तो प्रेटीला क्लोर और बूटा क्लोर तो ये प्रेटीला क्लोर दवाई है और इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा आगे वैसे दोस्तों आपको बता दू बूटा क्लोर दवाई बैन हो चुकी है प्रेटीला क्लोर की आपको डोज क्या रखनी है दोस्तों 500 ml पर एकर जिया दोस्तों इस दवाई का इस्प्रे नहीं होता है तो आपको इस्प्रे टैंक में ये दवाई नहीं डालनी है या किसी भी screwdriver के माधियम से या किसी भी चीच के माधियम से bottle पर थोड़ा सा छेद कर देना है जिससे की bottle में से बूंद बूंद करके दवाई निकल सके बस इतना ही छेद करना है जादा मुटा छेद नहीं करना है अब इस bottle को आपको लेना है और आपको ऐसे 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 bottle को उच्छालना है bottle में से दवाई डालनी है जैसे मैं आपको एक उधारण की तौर पर बताता हूँ ये एक पानी की bottle है और इस पानी की bottle में ये छेद हो रहा है और इस छेद से अगर हम ऐसे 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 डालेंगे आप खेत में इस खेत में तो ये दवाई आपको 500 ml प्रती एकड के हिसाब से करनी है तो यही इसका सबसे सही तरीका है दोस्तों तो मेरी नजर में सबसे बहस तरीका यही है क्योंकि हम इतने सालों से धान की खिती करवा रहे हैं और सबसे अच्छा तरीका यही है दवाई डालने का विशेश तरपे प्रेटिला क्लोर दवाई डालने का तो आशा करते हैं आपको तरीका समझ में आ गया होगा इसमें स्प्रिट एंक का आपको कोई इस्तमाल नहीं करना है डोज आपको जो बताई गई है उसी तरीके से डोज डालनी है ना इससे कम लेनी है ना इससे जादा लेनी है और दोस्तो एक चीज में विशेश तोर पर आपको बता दूँ प्रेटिला क्लोर दवाई तब ही काम करती है जब तक की खर्पतवार उगा नहीं होता है ये एक्चुली क्या करती है दोस्तों कि ये जो नीचे जो ये है पानी इसके उपर ये काई टाइप की चीज जमा देती है घास टाइप की चीज जमा देती है हरी हरी जिससे की खर्पतवार उपर नहीं उपाता है और केवल धान का पौधाई उपर उपाता है तो जब खर्पत्वार अगर उग गया है तो उस टाइम प्रेटिगन दवाई काम नहीं करेगी जब तक की खर्पत्वार उगा नहीं है तब तक ही ये काम करेगी वैसे मैं आपको महत्वपूर्ण बातों के हिस्से में और ज़्यादा डिटेल में समझा देता हूँ चोटी और चोडी पत्ती दलदली वाशिक घास सेज जंगली घास सावा घास आदी सभी तरह खर्पत्वारों को उगने से रोकता है ये लाइन आप ध्यान से पढ़िएगा उगने से रोकता है उगने के बाद मारता नहीं है रोपाई के तीन दिनों के भीतर खर्पत्वार निकलने से पहले इसे दवाई का उप्योग करें जियां दोस्तों जैसे आज आपने धान रोब दिया है तो कोशिश ये करिए कि कल के दिन तक आपकी सब जगे प्रेटिगन दवाई डल जानी चाहिए अब दोस्तों ये खर्पत्वार को तो रोबता है लेकिन धान में इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है धान को धान की जो ग्रोथ है उसको ये बिल्कुल निर्भाद रूप से बढ़ने देता है और धान की ग्रोथ बहुत अच्छे होती है, धान में किसी प्रकार का कोई side effect नहीं होता है, फसल में 2-3 cm पानी रखें एवं 2-3 दिन तक पानी को रोके रखें, अब दोस्तों आपको इन नीचे खेट दिख रहा होगा, मैं आपको और बड़ी पिच्चर में दिखा देता हू ये जैसे धान की फसल है, इसमें 2-3 cm लगबग इतना इतना पानी भरा रहना चाहिए, उंगली जितना, लगबग इतना, ये काली पटी है, जितना, ठीक है, 2-3 cm पानी भरा रहना चाहिए, पानी नहीं तूटना चाहिए, नहीं तूटने का मतलब जो खेट की मेड है, जैस से पानी खेथ में बना रहे और तब आप डवाई डालेंगे तो यह दवाई जिसे आपने यहां डाले तो बहुत यह और यह यहां पहुंच जाएंगी यह यह बहुत जाएगी आपको हर जेगे जाने के दिकत आएगी पैदावार अच्छी लेने में क्योंकि शुरुवाती अवस्था में अगर आप कच्रे को खर्पत्वार को नियंत्रट रखते हैं तो आपकी जो फसल की फुटान होती है वो बहुत अच्छी होती है और जब हम डोस डालते हैं कोई भी टॉनिक कोई भी जाइं जिंक या काटाप या रीजेंट वगेरा कुछ भी फिप्रोनिल वगेरा डालते हैं तो वो केवल पौधे पर ही काम आती है और खर्पत्वार होता ही नहीं है तो पूरी दवाई पौधा ही एब्सॉर्ब करता है पौधा ही लेता है इस वज़े से पौधे में फुटान बह और कुछ हद तक अंकुरित खर्पत्वारों की जड़ो द्वारा ग्रैंड किया जाता है जो उभरने के तुरंत बात मढ़ जाते हैं अब दोस्तों बूटा क्लोर और प्रेटिला क्लोर में क्या फरक है मोटा जो यही है कि बूटा क्लोर तो जैसे अगर खर्पत्वार बिल जित्ती शमतार रखता है लेकिन फिर भी हम आपसे गुजारिश करेंगे कि आप तो जैसे आज आपने धान बोया है आज आपने धान रोपा है और आपको कल की डेट में कल की दिनाग में आपको प्रेटिगन दवाई कर लेनी है ताकि खर्पत्वार बिलकुल भी उगा ही नहीं हो और दवाई बहुत अच्छा डंग से काम करें अगर फिर भी खर्पत्वार उग जाता है तो उसको हलके खर्पत्वार को छोटे खर्पत्वार को ये दवाई माणने के लिए सक्षम है और इसका बहुत अच्छा परिनाम है इसलिए हाल के दिनों में बूटा कलोर क इस्तिमाल में ले रहें यदि तमाम महत्वपूर्ण जानकारिया आप बात कर लेते हैं दोस्तों सावधानियों की सावधानी रखना बहर ज़रूरी है सावधानी हटी दुरगटना घटी यहां दोस्तों बच्चों को दवाईयों की पहुंच से आपको बहुत दूर रखना है हाथ में जब भी आप दवाई का इस्प्रे करें तो हाथ में दस्ताने और मुँपे मास्क पहनना बहुत जरूरी है और दोस्तों एक चीज आप विशेज जहान रखिए क्योंकि आपको इस दवाई को लेकर खेत के बीचो बीच जाना है तो आपको पैर के जो दस्ताने होते हैं जो प्लास्टिक के दस्ताने होते हैं पैर के वो भी पहनना बहुत जरूरी है नहीं तो पैर में क्योंकि खेतों में साप बिच्चू सभी प्रकार के जीव रहते हैं जलिए जीव रहते हैं, दूसरे जीव रहते हैं, वो कहीं न कहीं आपको शरीर को नुकसान पहुचा सकते हैं दूसरी बात दोस्तों कभी भी आपको ज्यादा गर्मी में दवाई नहीं करनी है सुभे के समय ठंडे वातावरण में, हलकी हलकी हवाऊं में सुबह जब नमी बहुत अच्छी रहती है जब मौसम में वातावरंड में बहुत अनुकूलता रहती है हमारे शरीर के लिए भी फसल के लिए भी उस समय आप दवाई करिए अगर सुबह नहीं हो पाता है तो आप शाम के समय भी दवाई कर सकते हैं दिन के समय आपको दवाई नहीं करनी है वैसे इसमें इस्प्रे का कोई इस्तमाल नहीं होता है लेकिन अगर दूसरी आपको दवाई करते हैं तो नेपसेक इस्प्रे पंप और फ्लैट फैन नोजल का उपयोग करना है दोस्तों ये दवाई भी आपको हवा से विपरीद लगेगी तो इस चीज़ का आप बिल्कुल ध्यान रखिए अन्त में सबसे महत्वपुन बात है दोस्तों कि ये बॉटल जो भी पूरी उपयोग में आ जाती है उसके बाद जो खाली बॉटल बसती है कट्टा बसता है थेली बसती है टीम की बॉटल प्लास्टिकी बॉटल इन सबको आपको नश्ट करके तोड मोड के आबादी से दूर जमीन में गड़ा खोद के गाड़ देनी है अन्य कोई भी उपयोग में किसी भी उपयोग में आपको ये दवाई नहीं लेनी है आशा करते हैं ये पूरी सावधानिया आप अक्षर शे अमल में लाएंगे आपको जानकारी देंगे दोस्तों अडामा कंपनी की ही पैंडिगन दवाई के बारे में यहाँ दोस्तों बने रही है हमारे साथ में अगर जानकारी आपको पसंद आ रही हो वीडियो आपको अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक कर लीजिए वीडियो से value मिली ओ तो दूसरे किसान भाईयों के साथ में शेर कर दीजिए इसको, WhatsApp, Facebook, Instagram की Stories पे लगाईए, Status पे लगाईए, और साथ ही साथ में दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न बूलें, नोटिफिकेशन का घंटी वाला वटन दबा दीजिए, ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहे, और आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे, दोस्तों नमश्कार,